दोस्तों एक बार फिर से स्वागत करता हूं आपके अपने ही चैनल प्लेयर्स रिकॉर्ड पे। देखो आज इस वीडियो के अंदर जो कवर करने वाले हैं K C A women's T twenty challengers का जो ये मैच रहने वाला है SAP और PEA के बीच में। इस वीडियो के अंदर दोस्तों मैं आपको दोनों ही टीमों की पूरी इन्फॉर्मेशन देने वाला हूं बैटिंग ऑर्डर के साथ। दोस्तों अगर आप इस मैच से रिलेटेड पूरी इंपॉर्टेंट जानकारी चाहते हैं तो ये वीडियो आपको बहुत ज़्यादा हेल्प करेगा। एक बार इस वीडियो को अंत तक ज़रूर वॉच करना। लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सभी से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है दोस्तों, अगर आप चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं ना तो चैनल को एक बार सब्सक्राइब जरूर कर लेना। इस वीडियो के नीचे जो आपको सब्सक्राइब का बटन दिख रहा होगा दोस्तों, इस पर एक बार क्लिक कर दें। साथ ही साथ यहाँ पे जो बेल आइकन दिया हुआ है इस पर क्लिक करने के बाद आपको ऑल का ऑप्शन देखने को मिलेगा, इसको भी एक बार सेलेक्ट ज़रूर कर लेना ताकि आने वाले टी टेन और टी ट्वेंटी मैचेस का वीडियो मैं जैसे अपलोड करूँगा आपके पास सीधे नोटिफिकेशन जाएगा और सारे मैचेस का जानकारी आपको मिल पाएगा। दोस्तों अगर आपको हमारा बताया गया स्टैट्स पसंद आता है तो इस वीडियो को एक बार लाइक जरूर कर देना। आपका एक लाइक से हमें काफ़ी मोटिवेशन मिलता है दोस्तों, तो हमें लाइक करके सपोर्ट ज़रूर करें दोस्तों। आपका एक लाइक से हमें काफ़ी सपोर्ट मिलता है दोस्तों। सबसे ज़रूरी बात है कि आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप को एक बार ज्वाइन कर लें, क्योंकि लाइनअप के बाद फाइनल टीम फाइनल अपडेट आपको यहीं पर मिलेगा। आपको यहाँ पे एक एरो का बटन दिख रहा होगा, जैसे आप यहाँ पे क्लिक करोगे हमारे टेलीग्राम ग्रुप का लिंक आपके सामने शो हो जाएगा। इस ग्रुप में ज्वाइन करना ज़रूरी है क्योंकि लाइनअप के बाद जो है ना फाइनल टीम फाइनल अपडेट आपको यहीं पे शेयर कर दिया जाता है। इस वीडियो के नीचे आपको लिंक मिल जाएगा दोस्तों डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, जहां आप कमेंट करते हैं ना, पहला कमेंट पे भी मैंने आपको लिंक पिन कर दिया है, आप आसानी से क्लिक करके ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए बिना देरी किए दोस्तों सबसे पहले मैच वेन्यू से स्टार्ट करते हैं। ये जो मैच है सनातना ड्रामा कॉलेज ग्राउंड पे ये मुकाबला रहने वाला दोस्तों। यहाँ अब से कुछ ही क्षणों पे ये मैच स्टार्ट होने वाला है। पिच रिपोर्ट की बात करते हैं दोस्तों तो ये अभी तक जिस प्रकार मैचेस हुआ है, मतलब आपको 120 के आसपास एक एवरेज स्कोर इस ग्राउंड पे देखने को मिल जाएंगे। ये जो पिच है दोस्तों मतलब बैटिंग के मामले में देखोगे उतना अच्छा देखने को नहीं मिलेगा, मतलब बॉलर्स को ज़्यादा सपोर्ट मिलता है इस ग्राउंड पे। और ये चीज़ थोड़ा सा ध्यान रखना क्योंकि 20 ओवर के गेम में लगभग 150 के आसपास एक मतलब स्कोर देखने को मिलना चाहिए था, लेकिन अभी तक ऐसा देखने को नहीं मिला है। 110 120 के आसपास एक एवरेज स्कोर यहाँ पे देखने को मिल रहा है, ठीक है। SAP की जो टीम है अभी तक दो मैचेस खेला है। पहला मुकाबला जो 114 का टारगेट दिया था, लेकिन RUB की टीम ने इस रन को चेज नहीं कर पाए थे, इस वजह से SAP की टीम को विन हुआ था। और सेकंड मैच भी SAP की टीम जीतते हुए आ रहे हैं, जो AMB के खिलाफ जो मैच हुआ था। यानी दो मैच खेले हैं और दोनों मैच दोस्तों यहाँ पे विन करा है। लेकिन वहीं PEA की बात करते हैं तो पहला मुकाबला जो है विन करा है और सेकंड मैच हालांकि लॉस हुआ है। सेकंड मैच जो कि EME की टीम की जो यहाँ पे दोस्तों टीम रहने रहा था, यहाँ पे जो चेज कर लिए थे, ठीक है। एक मैच जीता है हालांकि PA की टीम दो मैच के अंदर, लेकिन दोनों ही टीम काफ़ी मजबूत टीम है, ये चीज़ ध्यान रखना, ठीक है। चलिए अब बैटिंग ऑर्डर पे ध्यान देना। जिंसी गोरगे जो कि टीम के आपको कैप्टनसी का रोल करते हुए नजर आएंगे। टीम के दोस्तों ये ओपनर बल्लेबाज है। पहले मैच के अंदर देखोगे तो तीन रन स्कोर करा था, लेकिन दूसरे मैच के अंदर थर्टी फोर रन बनाए हुए थे।
दोस्तों ये टीम के ओपनर बैट्समैन है, ध्यान रखना, बढ़िया प्लेयर है और बहुत ज़्यादा चांस है कि इस मैच के अंदर भी इस यही फॉर्मेट में बैटिंग करने के लिए आएंगे और यही ओपन करने वाले हैं, ठीक है। बाकी दीप्ति जेएस की बात करते हैं, ये आपको विकेट के में नजर आएंगे। देखो पहले मैच के अंदर तो ये आठ रन बनाए थे फर्स्ट राउंड पे खेलते हुए, लेकिन दूसरे मैच के अंदर सेकेंड राउंड पे खेलते हुए बीस रन इन्होंने बनाया हुआ है, जो टीम के आपको सेकेंड राउंड पे खेलते हुए नजर आए थे लास्ट मैच के अंदर। अच्छी बात यह है कि अभी तक इनका बैटिंग ऑर्डर देखोगे तो टीम के जल्दी ही बैटिंग करने के लिए आते हैं। बाकी मरुदुल, हम यहाँ बात करेंगे दोस्तों यहाँ पे मरुदुल्ला सुरेश के बारे में, टीम के चार नंबर पे खेलेंगे। पहले मैच के अंदर इक्यावन रन स्कोर करा था, एक विकेट निकाले थे, फिर यहाँ पे एक विकेट निकाला। ये जो प्लेयर है मिडिल ऑर्डर पे लगभग बैटिंग करेंगे, लेकिन बॉलिंग जो है दोस्तों कंफर्म चार ओवर तक करते हुए नजर आएंगे। पहले मैच के अंदर जिस प्रकार बैटिंग, बैटिंग के साथ साथ बॉलिंग करा था और लास्ट मैच के अंदर भी बॉलिंग जैसा रहा था, मतलब बहुत ज़्यादा चांस है कि इस वजह से इनको कैप्टनसी के लिए लोग लेते हैं, ठीक है। बाकी अनन्या के प्रदीप की बात करेंगे, सेकेंड डाउन पे ये खेलने के लिए आएंगे। पहले मैच के अंदर आठ रन बनाए थे, एक ही मैच खेला था और तीन ओवर की गेंदबाजी में तेईस रन खर्च करते हुए दो विकेट निकाले भी थे। दोस्तों ये प्लेयर सेकेंड डाउन पे बैटिंग के साथ साथ बॉलिंग भी करते हैं और इस वजह से ये कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी के लिए मुझे काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट लगता है। बाकी बात करेंगे दोस्तों यहाँ पे मनस्वी फोर्टी के बारे में। ये जो प्लेयर है पहले मैच के अंदर बारह रन खर्च किए थे, कोई विकेट नहीं मिला। फिर चौदह रन खर्च किए थे, सभी कोई विकेट नहीं मिला है। दो दो ओवर की गेंदबाजी किया था ये दोनों मैच के अंदर, लेकिन कोई भी सफलता इनको नहीं मिला है। अखिला की बात करेंगे, थर्ड डाउन पे खेलेंगे। पहले मैच के अंदर चौबीस रन, दूसरे मैच के अंदर पच्चीस रन स्कोर करा है। टीम के तीन नंबर पे बैटिंग करने के लिए आएंगे। संद्रा सुरन की बात करेंगे, पहले मैच के अंदर फ्लॉप रहा था, दूसरे मैच के अंदर चार ओवर की गेंदबाजी में सत्रह रन खर्च किए थे, लेकिन एक विकेट इसमें निकाल पाए थे। वहीं अनुश्री अनिल कुमार की बात करेंगे, पहले मैच के अंदर उन्नीस रन खर्च करते हुए एक विकेट निकाले हैं, दूसरे मैच के अंदर दो विकेट निकाले हैं। ये जो प्लेयर है दोस्तों ये भी चार ओवर तक बॉलिंग करते हैं और एज ए बॉलर इनको ज़रूर ट्राई करना। जो गेंदबाजी के मामले में देखोगे ये बहुत शानदार गेंदबाजी करते हैं। अलीना की बात किया जाए, पहले मैच के अंदर नौ रन खर्च किए थे लेकिन कोई विकेट नहीं मिला, लेकिन दूसरे मैच के अंदर वहीं अट्ठारह रन खर्च किए थे दोस्तों और दो विकेट अपने नाम करा था। बाकी यहाँ पे श्रेया रॉय जो कि यहाँ पे एक ही मैच खेला था, दो ओवर की गेंदबाजी में बारह रन खर्च किए थे, कोई विकेट नहीं मिला। बाकी जिसना जोसेफ ये भी ओपन करते हैं, पहले मैच के अंदर ओपन करते हुए पंद्रह रन स्कोर करा था, दूसरे मैच के अंदर चार रन बनाया हुआ है। ये भी टीम के ओपनर बैट्समैन है, ध्यान रखना, बढ़िया प्लेयर है, आप इनको एज ए बैट्समैन ट्राई कर सकते हैं दोस्तों। टीम के टॉप ऑर्डर पे बैटिंग करने के लिए आएंगे। वही फेवा खातून की बात किया जाए, ये फर्स्ट राउंड पे खेलते हुए दूसरे मैच के अंदर देखोगे बैटिंग से तो फ्लॉप था, लेकिन बॉलिंग से एक विकेट निकाले थे। तो ये एस ए पी का बैटिंग ऑर्डर है और ध्यान रखना यही फॉर्मेट में लगभग बैटिंग ऑर्डर इस मैच के अंदर भी देखने को मिलने वाला है।
लेकिन वहीं PEA का बैटिंग ऑर्डर देखते हो तो सबसे पहले कि ये कैप्टन रहने वाले हैं, ठीक है। मीनू मानी जो कि टीम के कैप्टन भी है और आपके टीम के अंदर भी कैप्टनसी के लिए सबसे बेस्ट ऑप्शन रहेंगे। रीजन टीम के ओपन करते हैं, प्लस तीन से चार ओवर गेंदबाजी करेंगे। पहले मैच के अंदर चौदह रन प्लस दो विकेट, फिर यहाँ पे इकतालीस रन प्लस, इसमें कोई विकेट तो नहीं मिला था, लेकिन अच्छी बात यह है कि टीम के टॉप ऑर्डर पे बैटिंग के साथ साथ बॉलिंग भी करते हैं। बाकी बात करेंगे वैष्णव एमपी के बारे में, टीम के फर्स्ट राउंड पे खेलेंगे। पहले मैच के अंदर दो सौ जीरो रन, फिर बारह रन स्कोर करा है। अलका सुरेश की बात करेंगे, पहले मैच के अंदर फ्लॉप रहा था, नौ रन खर्च किए थे, कोई विकेट नहीं मिला। फिर छः रन, इसमें भी कोई विकेट नहीं मिला है। मलाविका साबू की बात करेंगे, ये भी टीम के ओपन करेगा। पहले मैच के अंदर सैंतालीस रन, दूसरे मैच के अंदर पंद्रह रन स्कोर करा है। ये टीम के ओपनर बैट्समैन है, ध्यान रखना कि ये जो प्लेयर है बहुत इंपॉर्टेंट रहने वाला है as a opener batsman PEA की टीम की तरफ से ये बेस्ट ऑप्शन रहते हैं ओपनर ओपन करने के लिए। बाकी बात करेंगे श्रेया सुकुमार के बारे में, ये मिडिल ऑर्डर के खेलने के लिए आएंगे, ठीक है। पहले मैच के अंदर पंद्रह रन खर्च पंद्रह रन बनाए थे चार नंबर पे खेलते हुए, आठ रन खर्च किए थे, दो विकेट निकाला था। फिर उन्नीस रन बनाए थे, तीन विकेट निकाला था नौ रन खर्च करते हुए। मतलब मिडिल ऑर्डर पर बैटिंग तो करेंगे, लेकिन बॉलिंग जिस हिसाब से करते हैं ना, ये वाइस कैप्टनसी के लिए मुझे बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट लगता है, क्योंकि बैटिंग और बॉलिंग दोनों से पॉइंट्स दिए हैं। बाकी बात करेंगे उमी अमित के बारे में दोस्तों, थर्ड डाउन पे खेलते हुए जीरो रन। एलिना की बात किया जाए सेकंड डाउन पे खेलते हुए नौ रन, इसमें कोई विकेट नहीं मिला, फिर चार रन। बाकी हम बात करेंगे ऐश्वर्या के बारे में दोस्तों, ये जो प्लेयर है ये अभी तक बैटिंग बॉलिंग करते हुए नजर नहीं, आप इनको ड्रॉप करना। एलिना शिव की बात करेंगे, पहले मैच के अंदर एक विकेट, दूसरे मैच के अंदर भी एक विकेट निकाले हैं। तो गेंदबाजी अगर आप देखेंगे तो ये दो ओवर कन्फर्म करने वाले हैं। बाकी यहाँ पे अंशु राजन की बात करेंगे, ये एक विकेट निकाले हैं। और वहीं विनाया सुरेंद्रन की बात करेंगे दोस्तों, पहले मैच के अंदर फ्लॉप, दूसरे मैच के अंदर एक रन प्लस दो एक विकेट निकाले हैं। तो गेंदबाजी इनका भी काफ़ी शानदार रहता है, तो इनको भी ज़रूर से ज़रूर ट्राई करना। बाकी आर्या बेबी की बात करेंगे दोस्तों, पाँच नंबर पे खेलते हुए जीरो रन बनाए थे, इनका रिकॉर्ड उतना बेटर नहीं आता, आप इनको अवॉइड कर सकते हैं। और रागी मोहन ये चार ओवर की गेंदबाजी में इक्कीस रन खर्च किए थे, लेकिन कोई विकेट नहीं मिला, आप इनको भी अवॉइड कर सकते हैं। तो ये SAP और PEA का कंप्लीट इंफॉर्मेशन है बैटिंग ऑर्डर के साथ, ध्यान रखना यही फॉर्मेट का बैटिंग ऑर्डर रहेगा दोस्तों। इसमें से आपको जो भी रिकॉर्ड जिनका भी प्लेयर्स का इंपॉर्टेंट लग रहा है दोस्तों, अपने टीम के अंदर आप प्लेयर्स को ले सकते हैं। हालांकि मैंने आपके लिए एक टीम बना के रखा है, बिफोर लाइनअप एक टीम कॉम्बिनेशन बना के रखा है जो इंपॉर्टेंट प्लेयर से भरा है। चलिए उस टीम की ओर आगे बढ़ते हैं। शुरुआत करेंगे सबसे पहले विकेट कीपर से। देखो मैं मुझे ए प्रदीप ना ज़्यादा बेटर लग रहा है, ठीक है, सिलेक्शन कम हो लेकिन मुझे जब बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट लग रहा है, क्योंकि इनका बैटिंग ऑर्डर सेम है, लगभग सेम आसपास ही सब खेलते हुए नजर आएंगे। First down second down open यही करेंगे, तो मुझे ये ज़्यादा बेटर लग रहा है प्रदीप, क्योंकि इनका रिकॉर्ड भी आपको मैंने दिखाया है, बहुत इंपॉर्टेंट प्लेयर है दोस्तों। और याद रखना मैंने इनका करियर रिजल्ट दिखाना, बहुत सुपर प्लेयर रहेंगे, इस वजह से मैं इनको ट्राई करने वाला हूँ, अच्छे खेलती है, ठीक है।
बैटिंग में देखोगे तीन बैट्समैन को मैंने ट्राई करके रखा है। यहाँ पे जिसना बहुत बढ़िया प्लेयर है और इनको मैं ले रहा हूँ इस वजह से क्योंकि इनका अगर आप रिकॉर्ड देखेंगे तो इनका भी बहुत शानदार है और अच्छे खेल रही इस इस सीरीज के अंदर। बाकी यहाँ पे मलाविका को मैंने ट्राई करके रखा है और यहाँ पे ए अनंत जॉय को ट्राई करके रखा है, ये भी बेस्ट प्लेयर रहने वाले हैं। तो मैं इन तीनों को फिलहाल ट्राई करता हूँ। अगर आप चाहें तो एलिना को ले सकते हैं, ये भी ये भी बेस्ट प्लेयर रहने वाली है, लेकिन मैं इन तीनों को फिलहाल ट्राई करूँगा। ऑलराउंडर में दोस्तों मैंने तीन ऑलराउंडर को ले रखा है। एम मीनू ये कैप्टनसी के लिए तो बेस्ट है, यहाँ पे जिंसी को मैंने ट्राई करके रखा है, एफ भी बेस्ट प्लेयर रहने वाले हैं। तीन प्लेयर को मैं ट्राई करूंगा ऑलराउंडर सेक्शन में। अब रहा बॉलिंग की बात तो मैंने चार बॉलर एम सुरेश बेस्ट रहने वाले हैं, श्रेया को ट्राई करने वाले हैं, यहाँ पे श्रेया जो कि मैंने वाइस कैप्टनसी के लिए बेस्ट बताया था। विनय को मैं ट्राई करूंगा क्योंकि बॉलिंग पीछे और एक कुमार को भी मैंने ट्राई करने वाला हूँ, ये भी बढ़िया बढ़िया गेंदबाजी करते हैं। बाकी रहा कैप्टनसी की बात तो कैप्टनसी के लिए मीनू बेस्ट है, वाइस कैप्टनसी के लिए यहाँ पे श्रेया को मैं ट्राई करूंगा कि जिस प्रकार का बॉलिंग से भी रिकॉर्ड शानदार है इनका, इस वजह से मैं ट्राई कर रहा हूँ, ठीक है। तो ये मेरे साइड से टीम है दोस्तों, इसमें अगर आपको एक दो प्लेयर चेंजेस करना है तो बिल्कुल आप अपने साइड से वीडियो के हेल्प से कर सकते हैं। दोस्तों वीडियो अगर पसंद आया, इन्फॉर्मेशन से आपको हेल्प मिला तो ये वीडियो को एक लाइक और चैनल को एक बार सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। बाकी thanks for watching.